पोलिस ने हत्याकान का क्या खुलासा बताते चले कि 6 दिन पूर बनानग मत्ता में जोयलर्स वा उनके 3 परिजनों की हत्या के मामले का पोलिस ने क्या खुलासा पुलिस नर्तक जोयलर्स के दोस्त वा उनके 3 सातियों को हत्या के आरोप में क्या गिरफता लूट पार्ट के इ दम सिंग नगर जनपत के नाने मता थाना छेत्र में 29 दिसंबर को नाने मता बाइपास पुल के पास जाड़ियों में दो लाशे मिली थी जिनकी पहचान अंकित रस्तोगी वह उनके भांजे के रूप में हुई थी साथ ही अंकित रस्तोगी के घर में उसकी मा और नानी की भी लाशे मिली थी पुलिस द्वारा इस हत्यकान के खुलासे के लिए पांस टीमें बना कर तेजी से चांच शुरू कर दी गई थी आडि आई जी निलेश आनंद भरने और SSP उदम सिंग नगर दिलीव सिंग कुवन ने हत्यकान का खुलासे करते हुए बताया कि मृत्यक अंकित रस्तोगी के दोस्त रानु रस्तोगी ने अपने तीन साथियों मुकेश बर्मा, राहूल बर्मा, निवासी, रुद्धरपूर और सचिन सकसयाना निवासी खटिमा के साथ मिलकर इस पूरे हत्यकान को लूट के इरादे से अंजाम दिया था पुलीस ने अभी युगतों के पास से लूट के 35,000 रुपे वा बैगनार कार बरामत की थी दिया घ्याना दिया गया वही विदायग परेम सिंगलाडा ने पुलीस टीम को 11,000 खिसान संगठने 50000 इस ग्राम प्रदान संग ने पांच हजार की नगत धंडाशी इनाम में दी है प्रादिक इत्यास है उसको भी हम बहुत जल्दी इसके रिस्टिंग करेंगे इसमें जैसे लूट की अतना रूट कार्यत करने की दिसकर्टी मामला किया गया था इसमें चालीस हजार की लगबक पैसा रदमासमी लोगों ने लिया था उसमें 35 हाद की हमने रिकपरी कर दो बर कर दिये हैं